Hello everyone, welcome to my channel. और आज हम बात करने वाले हैं robot 3.0। सो, फिलहाल इस मूवी की अभी तक कोई भी trailer या teaser रिलीज नहीं हुई है, क्योंकि ये अभी स्टिल अंडर प्रोडक्शन है और इन लोगों ने कोई भी trailer teaser रिलीज नहीं की, इसलिए कोई भी फ़ैन बेस्ड trailer teaser ना देखे, टाइम वेस्ट ना करे। चलिए मैं आपको आज बताता हूँ robot 3.0, जिसमें बहुत सारे अफवाहें फैलाई जा रही है कि इसमें ऋतिक रोशन भी हैं, इसमें शाहरुख खान है, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। इसमें ना ही ऋतिक है, ना ही सलमान है और ना ही शाहरुख है। इस मूवी में एक्चुअल कास्ट जो है वो है rajnikant, उसके साथ है इस मूवी में tiger shroff, और आपको थोड़ा बहुत आपको रोल आपको देखने को मिलेगा Arnold का। प्लस इस मूवी में है कटरीना कैफ जो कि लीड रोल में भी है। और इस मूवी को अगर आप जानना चाहते हैं तो इसमें प्लॉट यह होगा कि चिट्टी को वापस लाया जा रहा है रो, robot 3.0 में। इस बार चिट्टी जो है वो हेल्प कर रहा है इनको Arnold के खिलाफ, जो कि robotics वर्ल्ड में उनको दिखाया जा रहा है कि ये आ, एक टर्मिनेटर काइंड ऑफ इनको ये आ, रोल दिया गया है और वो इससे फाइट करते हैं और चिट्टी यहाँ पे हेल्प करता है इन लोगों को इस फाइट से। अब यहाँ पे tiger shroff जो है वो बहुत ही लीड रोल में है और वो एक मेन अहम भूमिका निभा रहा है rajnikant के साथ और चिट्टी के साथ मिलके, और प्लस कटरीना कैफ। तो इस मूवी को देखने में डेफिनेटली मज़ा आएगा और इसकी रिलीज डेट अभी तक फाइनल नहीं हुई है। कहा जा रहा है कि ये नेक्स्ट ईयर दिसंबर 2025 में रिलीज हो सकती है, बट अभी उसका कोई कंफर्मेशन नहीं है। ये मोस्ट प्रोबेबली पोस्टपोन्ड हुआ क्योंकि इसकी प्रोडक्शन जो है अभी भी चालू है और फाइनल नहीं हुई है, क्योंकि बहुत ही कम काम इस पर हुआ है। क्योंकि विजुअल इफेक्ट्स इसके बहुत ही अच्छे होने वाले हैं, इसके वजह से इनको टाइम लगेगा और इसको अच्छे तरीके से फाइनलाइज करने में भी डेफिनेटली इनको बहुत काम करना पड़ेगा। इसलिए इन लोगों ने हॉलीवुड के बहुत सारे अच्छे विजुअल इफेक्ट्स को हायर किया है ताकि इसको अच्छे से एग्जीक्यूट कर सके। जो गलतियां इन लोगों ने robot 1 और 2 में किया था वो इस मूवी में वो लोग करना नहीं चाहते हैं। और डेफिनेटली सिर्फ robot 3.0 ही नहीं, एज पर डायरेक्टर और प्रोड्यूसर ये इनका मानना है कि वो robot 3.0 के अलावा robot 4, 5, 6 ऐसे और भी सीरीज इसके बनाने वाले हैं। इनको ये डिसाइड करना है कि स्टोरी लाइन अब अभी इनकी कैसी रखने वाले हैं और आगे वाले मूवीज़ में एक्टर कौन कौन से होंगे। बट फिलहाल इस मूवी में एक्टर हैं rajnikanth, tiger shroff, Arnold, कटरीना कैफ, और डेफिनेटली ये एक्शन पैक मूवी और बहुत ही अच्छे से विजुअल इफेक्ट्स इसमें आपको देखने को मिलेंगे, जो कि मज़ा आ जाएगा। बस आप मेरे साथ ऐसे ही बने रहिए, मैं आपको आगे और भी बताता रहूँगा कि कौन कौन सी मूवीज़ आ रही है, इसलिए फॉलो कीजिए मेरे चैनल को और मैं आपको कोई भी झूठी जानकारी नहीं दूंगा। Thank you so much.